देखिए ये दोनों मॉड्यूल, ये है पाँच चौबीस, यानी जिसे यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फाइव और ट्वेंटी फोर, यानी ये पाँच वोल्ट से चौबीस वोल्ट तक काम करता है ये। और ये है CA901। इस दोनों मॉड्यूल के बारे में हम समझेंगे स्टेप बाय स्टेप, फिर आपको बहुत सारे नॉलेज इसमें मिलेंगे पावर सप्लाई से रिलेटेड। आज हम इसके बारे में समझेंगे ये पाँच चौबीस। यहाँ पर एक सब्सक्राइबर के ये कमेंट भी थे कि इसके डिटेल के लिए, और इसी से हम मॉड्यूल के बारे में समझेंगे, क्योंकि आपको अगर एक ही मॉड्यूल हर जगह लगाने का अगर आपको ये मालूम हो जाए, इसकी जो ट्रिक होती है, तो आपको अदर मॉड्यूल लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और आप इसे और डिटेल से जानेंगे तो आपके एक ये एस टी आर ही काफ़ी है, उसमें आपको ड्राइवर भी यूज नहीं करने पड़ेंगे, यानी ये जो अलग से ड्राइवर है। इस पे मैं कुछ प्रैक्टिकली कर रहा हूँ, जिस पे कुछ एस टी आर हैं, उस पे हम आपको उस पे रिसर्च करके हम बताते हैं कि कौन सा बेटर है और किसके रिस्पांस अच्छे हैं। तो चलिए देखते हैं आज की वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आप देखेंगे इस पावर सप्लाई के बारे में, यानी ये जो मॉड्यूल है और ये मॉड्यूल, क्योंकि आप इसको यूज़ किए होंगे, कहीं पे ये काम नहीं किया होगा और कहीं पे काम किया होगा, और ये अधिकतर यूज होने वाला मॉड्यूल है। और इसके पहले मैंने एस टी आर को बताया है बताया है कि इसके जगह पे उसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबका कहने का मतलब है आपका ये आसान तरीका मॉड्यूल भी बना सकते हैं, और आप जहाँ पे स्पेस कम हो वहाँ पे पावर सप्लाई को कैसे, यानी कैसे वहाँ पे कौन सा मॉड्यूल लगाया जाए, उसे भी हम बताएंगे एस एम डी बेस पे। लेकिन हम इस पे डिटेल से समझेंगे, यानी आज तो इसके डायग्राम आपको पाँच चौबीस के देखने को मिलेंगे जो कि यहाँ पे है। देखिए इसमें जो ये मॉसफेट यूज हुआ है ये ये है, और इधर ये जो ड्राइवर आप देख रहे हैं ये ये आई सी ये है, ठीक। और यहाँ पर देखेंगे ये ट्रांजिस्टर एक बीच में लगा हुआ है। यहाँ देखिए ये टू एन पचपन इक्यावन, जो कि इसको रेगुलेट करके एक वोल्टेज देता है जो वी डी डी सप्लाई इसकी है। ये एक डिजिटल समझ लीजिए आईसी, इसमें प्रोग्रामिंग होती है, यानी इसकी एक फिक्स फ्रीक्वेंसी होती है जो आप स्टेप बाय स्टेप कुछ रेजिस्टेंस होते हैं उससे आप इसके फ्रीक्वेंसी को फिक्स कर सकते हैं मात्र एक रेजिस्टेंस को चेंज करके। यानी तीन स्टेप पे काम करेगा, अलग-अलग फ्रीक्वेंसियों की अलग-अलग रेजिस्टेंस आपको यूज करने होंगे, इससे इसके जो है आप फ्रीक्वेंसी को चेंज कर सकते हैं मात्र रेजिस्टेंस के वैल्यू को चेंज करके।
ये ऑप्टो कपलर है, जहाँ पे आप मॉडिफिकेशन करते हैं कि जब यहाँ से ओपन करके पिन नंबर एक और दो जब आप किसी मदरबोर्ड में इसके कनेक्शन को करते हैं तो यहाँ से इसको डिसकनेक्ट करते हैं। और बीच में ये ट्रांसफार्मर है जो कि ये है, ठीक है। अब मैं इसी के रिलेटेड यहाँ पे काम कर रहा था, जिसमें से कुछ लोगों के कमेंट आए थे, जिसमें ये है कि कुछ लोगों का ये कहना है कि मतलब हमको शॉर्टकट में बताएं, ज़्यादा लॉन्ग ना हो। तो मैं ज़्यादातर प्रयास करता हूँ पंद्रह मिनट दस मिनट, लेकिन तभी अगर हम समय पे ज़्यादा ध्यान देंगे तो आपको कुछ बता नहीं पाएंगे, तो इसलिए मैं समय पे नहीं ध्यान देता, कहीं कम हुआ कहीं ज़्यादा हुआ। तो उसमें देखिए आपको ऑप्शन बता दें, देखिए उसमें स्पीड को कम अधिक कर सकते हैं, सारे ऑप्शन आपको जहाँ पे वीडियो देखते हैं उस पर जो थ्री डॉट्स हैं वहाँ पे मिल जाएंगे। और आप ही के हाथ में सब कुछ है, हम चाहे कितना स्लो बनाएं कितना फास्ट बनाएं। अगर स्लो मान लीजिए बनाए हैं उसे फास्ट कर सकते हैं, अगर हम फास्ट बोल रहे हैं तो आप वहाँ पे स्लो कर सकते हैं। तो उसमें सारे फीचर अवेलेबल हैं। जहाँ पे आप वीडियो देखते हैं वहाँ थ्री डॉट्स पे जाएंगे तो वहाँ पे स्पीड लिखा हुआ है। और दूसरी बात, आप स्टॉप कर सकते हैं, पॉज कर सकते हैं, नेक्स्ट कर सकते हैं, सब कुछ वहाँ पे अवेलेबल है। आपको ऑपरेट उसी के अनुसार करना है कि क्या हमको देखना है क्या नहीं देखना है। आगे ढूंढते चले जाइए, आपके मतलब का हो तो देखिए, वो सारी चीज़ें आप पे है। लेकिन हम क्या है कि हम अगर आधा अधूरा बनाएंगे तो हो सकता है कि आपको उतने में शॉर्ट में समझ में आ जा रहा हो, लेकिन किसी किसी के माइंडसेट हैं कि पूरा उसको समझाना पड़ता है तब उसके ब्रेन में वो चीज़ें बैठती है। तो हर लोगों की माइंडसेट अलग होते हैं, तो इस हिसाब से हम किसी पर्टिकुलर एक माइंडसेट पे काम नहीं करते। हम ये सोच कर बनाते हैं कि ये हर पर्पज़ से यूज हो, यानी अगर किस कोई नया डिज़ाइन कर रहा है तो भी ये हेल्प करेगा, कोई रिपेयरिंग कर रहा है तो भी ये हेल्प करेगा, और कोई कुछ नया बनाने की सोच रहा है तो भी हेल्प करेगा, क्योंकि हम इस हिसाब से बताते हैं। अब रिपेयरिंग वाले के लिए क्या है, उसको ज़्यादा लगेगा कि उनको बस तुरंत मालूम होना चाहिए कि क्या है और हम उसे चेंज करें, आगे बढ़ जाएं। लेकिन वहाँ पे भी अगर वो समझ लें तो शायद ये चीज़ें बहुत स्टेप पे काम आती हैं, क्योंकि हम थोड़ा बहुत जब जानते हैं तो कहीं पे फंसते हैं तो उससे ज़्यादा समय वेस्ट होता है। और बहुत सारे ऐसे वीडियो हैं कि एक ही रेजिस्टेंस पे 10 मिनट क्रॉस हो जाते हैं। हम तो 10 मिनट में देखिए आपको कितने रेजिस्टेंस पूरा ज़्यादा से ज़्यादा 10-15 मिनट वीडियो में पूरा देते हैं, और नहीं तो एक ट्रांजिस्टर इसके एक बारे में बताते बताते 15 मिनट ख़त्म हो जाता है, आपको मालूम नहीं पड़ेगा। इसी पे मैंने यहाँ पे इसके फ्रिक्वेंसी के बारे में बता रहा था, तब इस समय को लेकर याद आया, किसी ने कमेंट किया था तो उस पर मैं बताया था कि देखिए यहाँ से हमारा मान लीजिए यहाँ तक ये टाइम स्पेस है, जहाँ से हमारा जो जन्म होता है वहाँ से एक वर्ष से स्टार्ट करें, यानी वन ईयर से, तो यहाँ पे हंड्रेड ईयर्स ये हमारी साइकिल चलती है। जहाँ पे आप इसे फास्ट और इसे फ्यूचर, यानी इसे पास्ट और इसे फ्यूचर, और ये हमारी प्रेजेंट है। ये आप चाहे यहाँ पे हो तो भी प्रेजेंट है, यहाँ पे हो तो भी प्रेजेंट है, ये हमारा यहाँ पे हो तो भी प्रेजेंट है। अगर यहाँ पे आ जाए लास्ट स्टेज में तो भी प्रेजेंट ही माना जाएगा। आप जहाँ हो वही आपका प्रेजेंट है। तो ये बीता हुआ है और ये आने वाला है। टाइम ये है, जैसे किसी ने कहा था कि टाइम बदल गया है, उसके अनुसार वीडियो बनाएं। तो देखिए यहाँ पे मैंने लिख दिया है, सब कहते हैं टाइम बदल गया है, लेकिन जन्म का समय आज भी वही है जो पहले था। यानी नाइन मंथ के बाद ही किसी चीज़ का जो पैदा होता है आदमी, वहाँ पर देखिए अभी भी वही ऑप्शन है, उसमें मॉडिफाई मॉडिफिकेशन नहीं हुआ। यूनिवर्स अभी टाइम को इतना शॉर्ट नहीं बनाया है, टाइम वही है, केवल जीने का तरीका चेंज हो गया है, वो भी विज्ञान की वजह से। तो ये टेक्नोलॉजी आपको वहाँ पे जहाँ आप वीडियो देखते हैं वहाँ पे मिलेगा और काफ़ी हेल्प करेगा। ये मैं ग्राफ बना रहा था तो एक आइडिया आया, तो क्योंकि ये आइडिया इसलिए आया कि हम जब प्रेजेंट में काम करते हैं तो हमारा माइंडसेट पूरा फोकस उसी टॉपिक पे रहता है, लेकिन हम जब कुछ चीज़ें छोड़ देते हैं, पीछे हट जाते हैं, तो क्या होता है कि हमारी लाइफ कंटिन्यू रन कर रही है, यानी टाइम हमारे कंट्रोल में नहीं है, लेकिन हम अपने प्रेजेंट को कंट्रोल में कर सकते हैं कि आज क्या करना है। तो उस हिसाब से देखिए मैंने यहाँ पे एंटी डायरेक्शन और फ्लो डायरेक्शन, यानी ये नेचर का जो डायरेक्शन है ये यूँ है, जो कंटिन्यू चल रहा है वो रुकने वाला नहीं है, वो हमारे हाथ में नहीं है। ये एंटी डायरेक्शन, हम इधर अपने पास्ट को देखते हैं तो यहाँ जो हमको प्रॉब्लम होती है जब हम पीछे देखते हैं और टाइम निकलता चला जाता है, तो ये हमारा सेल्फ मूवमेंट है, ये नेचर मूवमेंट है। तो इसी बेस पे मैंने जो है इसमें एक आइडिया आया तो बना दिए थे। अब हम इसको बताते हैं आपको CA901 और इसका दोनों का कंपैरिजन करेंगे। और इसमें देखिए और क्या मॉडिफिकेशन कर सकते हैं और इस इसमें यूज करने का क्या ऑप्शन है, उसे हम डिटेल से समझते हैं। ये पाँच चौबीस का जो मॉड्यूल है, इसे जब आप डिज़ाइन करेंगे तो एक शॉर्टकट ऑप्शन है कि इसको कैसे डिज़ाइन करेंगे, क्योंकि ये एस एम डी वाली आईसी है। तो यहाँ पे इसमें हम आपको बता दें कि इसके नंबर पे, यानी इसके जगह पे इक्विवेलेंट कौन-कौन से हैं और इसे जो है और कौन सा आईसी है। जैसे मान लीजिए हमारा एस एम डी बेस का ये जो रेजिस्टेंस है, जितने कंपोनेंट हैं आपको नॉर्मल पे भी मिल जाएंगे इसके सेम नंबर, और इसी के बारे में हम डिटेल बताएंगे और कहाँ पे कितने वोल्टेज हैं, यानी ये ऑपरेटिंग सिस्टम के उस समय के वोल्टेज जो हैं वो हम आपको दिखाएंगे और बताएंगे कि इसमें क्या मॉडिफिकेशन कर सकते हैं और इसके पूरे डिटेल। लेकिन उसके लिए आपको एक कमेंट करके बताना होगा कि किस टॉपिक पे और क्या-क्या चाहते हैं। हम अगर अपने अनुसार बनाएं तो वो बेटर रहेगा कि आपके अनुसार बनाएं। तो जैसा आप कमेंट करके बताएं, फिर नेक्स्ट मैं दोनों का यहाँ पे कंपेयर करके बताता हूँ। क्योंकि देखिए यहाँ पे अगर मैं इसकी डिज़ाइन करता हूँ तो यहाँ जो इसकी डिज़ाइनिंग होगी, यहाँ टाइम हम नहीं देखेंगे, हम यहाँ पर देखेंगे कि ये कैसे कैसे कौन सा जुड़ा है। क्योंकि हम जब टाइम पे फोकस करेंगे तो ये हमारे माइंड में नहीं आएगा, जब हम इस पे फोकस करेंगे तो टाइम गायब हो जाएगा। यानी दोनों में से एक, एक ही स्टेप रहेगा, या तो आप टाइम पे फोकस करें या तो अपने काम पे फोकस करें। तो मैं अपने काम पे फोकस करता हूँ तब ये रिज़ल्ट आपको दे पाता हूँ। बाकी आपकी जैसी इच्छा हो, जैसा हो कमेंट करके बताएं, मैं नेक्स्ट बताता हूँ इसको विथ प्रैक्टिकली और इसके डिटेल, इसके नंबर, इसके वोल्टेज। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। देखिए मैं सबको सोच कर दिमाग में ये वीडियो बनाता हूँ। यहाँ पे रिपेयरिंग पर्पज़ से भी आप इस हमारी वीडियो को यूज़ कर सकते हैं, उसमें भी आपके नॉलेज को बढ़ाने के सिवाय ये घटाएगा नहीं। और दूसरा जो नए नए काम करते हैं, नया डिज़ाइन करते हैं, उनको भी काम आएगा। और जो लोग नए मतलब इस समय नए फील्ड में आ रहे हैं, हमारे नए स्टूडेंट हैं जो कम एज के हैं, उनके लिए ये ऑप्शन आसान होगा। जो कि मान लीजिए जो रिपेयरिंग करते हैं लेकिन उनके लिए थोड़ा प्रॉब्लम होगा कि उनको शॉर्टकट चाहिए, लेकिन जो हमारे नए स्टूडेंट हैं तो उनके लिए थोड़ा ये जो है विस्तार में चाहिए, डिटेल में। तो इसलिए हम सारे स्थितियों को देखते हुए वीडियो को बनाता हूँ। और दूसरी बात ये है कि आप पूरा SMPS भी डिज़ाइन कर सकते हैं इस मॉड्यूल से। मैं तो एक एग्जांपल दिया हूँ। मैं पहले काम जब अपना रिपेयरिंग फील्ड में था तो ये सब सारी चीज़ें मैं बहुत बड़े-बड़े मॉडिफिकेशन करता था, जिसमें से पहले मॉड्यूल भी नहीं था, लेकिन मैं मॉड्यूल बना लेता था। यानी हर सेक्शन को अलग से ऑपरेट कर सकते हैं। यानी कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स अगर है क्षेत्र तो उसमें आप कुछ भी जो है उसमें कर सकते हैं, सारी चीज़ें अपने हाथ में होती है। सिर्फ नॉलेज होना चाहिए कि हमारा काम कैसे करता है, वो हमारा चाहे एसी हो, चाहे टीवी हो, चाहे कंप्यूटर हो, चाहे मोबाइल हो, हर चीज़ में जो है एक चीज़ सिद्धांत होता है, उसे मालूम होना चाहिए कि ये ऐसे ऐसे वर्क करता है। और सबके वर्क करने का जो सिद्धांत हो है वो अलग-अलग है।
यानी फंडामेंटल जो है वो आपका क्लियर होना चाहिए कि किस बेस पे ये काम करता है, उसी हिसाब से हमको अलग स्टेप लेना होता है। और दूसरी बात यह है कि आज देखिए जो मान लीजिए कोई आप डिज़ाइन भी करना चाह चाहते हैं तो पहले था कि एक एक कंपोनेंट को ढूंढना पड़ता था। आज आप कोई ओल्ड पीसीबी ले लीजिए स्क्रैप में, वहाँ पे आपको बहुत सारे आईसी मिल जाएंगी, बहुत सारे ड्राइवर ट्रांसफार्मर मिल जाएंगे, S M P S transformer मिल जाएंगे। एस एम पी एस को ले ले लीजिए, बहुत सारे C R T T V में देखिए यूज होता था जो हमारा S M P S transformer, जैसे ओनिडा हुआ, फिलिप्स हुआ, एल जी हुआ, वीडियोकॉन हुआ, बी पी एल हुआ, जो C R T T V में लगते थे, उसमें से आप केवल एस एम पी एस को निकाल लें, क्योंकि उसकी जो क्वालिटी होती है आज आपको वो क्वालिटी नहीं मिलेगी। उस पर आप एक S M P S design कर सकते हैं, कि इन्वर्टर सर्किट बना सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें आप उसमें मॉडिफिकेशन करके, आप रिसर्च करके उसको बहुत कुछ चीज़ें को नया रूप दे सकते हैं। और बड़ी बड़ी पावर सप्लाई भी डिज़ाइन आप कर सकते हैं, उसके टर्न को आप चेंज करके और मॉड्यूल को वहाँ पे पीसीबी बना के, तो ये सब सारी चीज़ें क्या है, नया क्रिएटिव काम करना। क्योंकि पहले आप कंपोनेंट ढूंढना पड़ता था, आप सारे कंपोनेंट रेजिस्टेंस पीएफ एक से एक क्वालिटी सारे सब कुछ जो है उसमें आपको मिल जाएंगे। आज के कंपोनेंट में उतनी लाइफ भी नहीं मिलेगी, तो कुछ नया चाहें क्रिएटिव करना तो आप पुराने से भी कर सकते हैं, जो कि बहुत सारी सुविधा अवेलेबल है।